दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है deshrojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा चुनाव चल रहा है और जब चुनाव चलता है तो केवल बात राजनीतिक होती है, चुनाव की बात होती है। जब चुनाव चलता है तो तमाम लोग नज़र रखते हैं कि कहाँ क्या हो रहा है। राजनीति के अंदर चुनाव को अगर आप माने तो पाँच साल बाद आने वाली एक परीक्षा, वो परीक्षा जिसके अंदर की तमाम राजनीतिक दलों के नेता, तमाम चुनाव लड़ने वाले लोग, चुनाव लड़ने के इच्छुक लोग, वो अपना पसीना बहाते हैं, अपनी तैयारी करते हैं और देखते हैं कि उनके लिए क्या हो सकता है। कुछ लोगों को टिकट मिल जाता है तो वो चुनाव लड़ने के लिए मैदान में आ जाते हैं, कुछ लोगों को टिकट नहीं मिलता तो फिर वो चुनाव मैदान से दूर रहकर देखते हैं, अपने मैथमेटिक्स लगाते हैं, केमिस्ट्री बिठाते हैं, किसके साथ क्या होगा, कौन जीतेगा तो उनका पॉलिटिकल फ्यूचर क्या होगा, कौन हारेगा तो फिर उनकी दाल कैसे गल सकती है। मैं अगर पलवल विधानसभा क्षेत्र की आपसे बात इस वीडियो में फिर करने चला हूं, अगर पलवल की बात करें तो पलवल का राजनीतिक महत्व आप ये समझ लें कि महात्मा गांधी की पहली राजनीतिक गिरफ्तारी का गवाह रहा पलवल हर विधानसभा चुनाव के अंदर अपना एक अलग स्थान रखता है। पलवल विधानसभा सीट को हमेशा हॉट सीट माना जाता रहा है। पलवल विधानसभा सीट जिसने बड़े-बड़े धुरंधर बनाए और बड़े-बड़े धुरंधरों को ज़मीन भी दिखाई, ये हर चुनाव के अंदर एक नया इतिहास रचा करता है। पलवल हमेशा इस बात के लिए भी जाना जाता है कि इस विधानसभा, हालांकि विधानसभा सीट तो एक ही है, लेकिन नज़र रहा करती है ऊपर तक। पलवल के इतिहास के अंदर ये 2024 का चुनाव भी हमेशा याद रहेगा। याद तो 2000 का चुनाव भी रहेगा। वर्ष 2000 में जो पलवल के अंदर विधानसभा का चुनाव हुआ था, वर्ष 2000 के विधानसभा चुनाव के अंदर पलवल की राजनीति के अंदर तमाम बड़े सितारों की एंट्री हुई थी। एक 1991 का चुनाव था, एक 1991 का चुनाव था जब हरियाणा और देश के अंदर कांग्रेस की बयार शुरू हो रही थी, तो पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी पलवल आए थे। जो लोग राजनीति में रुचि रखते हैं और या जो अभी नई युवा हैं उनको अगर ध्यान ना हो तो बताता चलूं कि पंडित नित्यानंद शर्मा की फेवर में 1991 में पलवल में राजीव गांधी चुनाव प्रचार करने आए थे। देर रात को उनकी सभा हुई थी और उस सभा के अंदर हजारों हजारों लोगों का हुजूम था, लेकिन राजीव गांधी प्रचार करने के लिए आए थे पंडित नित्यानंद शर्मा का और उस चुनाव को नित्यानंद शर्मा लूज कर गए थे, चुनाव हार गए थे। यानी कि जिनके पक्ष में दिग्गज आए थे, मैं आपको वही बताने जा रहा हूं कि जब जब दिग्गजों की एंट्री हुई तो क्या हुआ।
राजीव गांधी से बड़ा कोई फेस नहीं था उस समय पर, राजीव गांधी से बड़ा कोई चेहरा नहीं था। जो विपक्ष था उसके अंदर विपक्ष के जो नेता थे, भारतीय जनता पार्टी के अगर आप कह लें या फिर दूसरी तरफ हरियाणा के अंदर उस समय लोकदल हुआ करता था, तो अगर भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी से कोई बड़ा चेहरा पलवल के अंदर नहीं आया था उस चुनाव में। और इंडियन नेशनल लोकदल के लिए फारूक अब्दुल्ला सहित बड़े नेता चुनाव प्रचार करने हमेशा आते थे, वो आए थे। वो उन्नीस सौ इक्यानवे का चुनाव था, प्रमुख हस्ती राजीव गांधी थे कांग्रेस कैंडिडेट नित्यानंद शर्मा के लिए, और नित्यानंद शर्मा वो चुनाव हार गए थे। उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव आया। उन्नीस सौ छियानवे के चुनाव में पलवल के अंदर राजनेता तो सभी पार्टियों के आए, लेकिन किसी बहुत बड़ी हस्ती की एंट्री नहीं हुई, जिसे ये कहा जा सके कि बहुत बड़ी कोई हस्ती आई हो, वो एंट्री नहीं हुई। उन्नीस सौ छियानवे का चुनाव हो गया, फिर चुनाव दो हज़ार का आया। दो हज़ार के चुनाव के अंदर हरियाणा में जो गठबंधन था इंडियन नेशनल लोकदल और भारतीय जनता पार्टी का, दूसरी तरफ अगर पलवल विधानसभा की सभा की बात करूं तो इनेलो और भाजपा ने देवेंद्र चौहान को अपना कैंडिडेट बनाया था। कांग्रेस से इस चुनाव में पंडित योगेश गौड़ कैंडिडेट थे और Karan Singh Dalal Republican Party of India के कैंडिडेट थे, जिनके पास कोई बड़ा चेहरा के नाम पे अगर कहें तो कुछ विशेष नहीं था। रामदास अठावले की पार्टी रही आरपीआई। अठावले साहब उस समय शायद पलवल नहीं आए थे, प्रकाश राव अंबेडकर जरूर आए थे उस चुनाव के अंदर। लेकिन उस चुनाव में इंडियन नेशनल लोकदल और बीजेपी के जो कैंडिडेट थे उनके समर्थन में बड़ी एंट्री हुई थी। उस समय के प्रधानमंत्री थे पंडित अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी की चुनावी सभा हुई थी पलवल के अंदर। चुनाव प्रचार का अंतिम दिन था और अंतिम समय पर अटल बिहारी वाजपेयी ने पलवल में दस्तक दी थी। उस चुनाव के अंदर देवेंद्र चौहान के लिए दारा सिंह भी आए थे। उस चुनाव में देवेंद्र चौहान के लिए मदन लाल खुराना भी आए थे। उस चुनाव के अंदर देवेंद्र यानी कि मदन लाल खुराना पंजाबी समाज को रिझाने के लिए आए थे। अटल बिहारी वाजपेयी से बड़ी कोई शख्सियत नहीं थी। ओम प्रकाश चौटाला तो यहाँ थे ही, अजय सिंह चौटाला ने यहाँ डेरा डाला हुआ था, लेकिन पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जो देश के प्रधानमंत्री थे उनसे बड़ी कोई शख्सियत नहीं थी उस समय राजनीति में। प्रधानमंत्री थे देश के। करण सिंह दलाल वो चुनाव जीत गए थे और देवेंद्र चौहान वो चुनाव हार गए थे। यानी कि जब बड़े दिग्गजों की एंट्री हुई, योगेश गौड़ के लिए राजेश खन्ना आए थे चुनाव प्रचार करने के लिए, फिल्म अभिनेता, लेकिन उस चुनाव को भी जहां दिग्गज जिनके समर्थन में आए वो दिग्गज उन नेताओं को, अपने समर्थकों को चुनाव नहीं जीत पा पाए। देवेंद्र चौहान बड़े अंतर से चुनाव हार गए और Karan Singh Dalal Republican Party of India, जिसके स्टार प्रचारक के रूप में मैं आपको ध्यान दिलाता चलूं तो उस दौर में एक गाना चलता था, नगर सेठ भगवत स्वरूप तायल और गिरिराज शर्मा, सुषमा स्वराज के भाई, ये लोग दो लोगों ने गाना बनाया था, पलवल की जनता का तुझसे केवल एक सवाल है, तेरी आंखों में क्यों चुभता अपना करण दलाल है। और वो गाना इतना लोकप्रिय हुआ कि उस गाने ने करण सिंह दलाल को विधायक बना दिया। करण सिंह दलाल ने एक वो गाना और दूसरा करण सिंह दलाल ने ओम प्रकाश चौटाला की एक बात पकड़ ली थी कि धूल चटा देंगे, बस उसको मुद्दा बना लिया और दो, एक गाना और एक नार, एक मुद्दा, यानी कि एक जो ओम प्रकाश चौटाला के भाषण की एक पंक्ति, उस पर पूरा चुनाव इर्द गिर्द घूमता रहा और करण सिंह दलाल चुनाव जीत गए। यानी कि जिनके समर्थन में दिग्गजों की एंट्री हुई, पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जिनके समर्थन में प्रधानमंत्री आए, जिनके समर्थन में रामायण के राम हनुमान आए, जिनके समर्थन में मदन लाल खुराना आए, दूसरों के समर्थन में काका राजेश खन्ना आए, लेकिन दिग्गज चुनाव नहीं जितवा पाए। उस 2000 के चुनाव के बाद में 2005 का चुनाव हुआ, 2009 का चुनाव हुआ, 2014 का चुनाव हुआ, 2019 का चुनाव हुआ। किसी भी चुनाव के अंदर कोई पलवल के अंदर बड़ी एंट्री नहीं हुई। राजनाथ सिंह जरूर आते थे दीपक मंगला का समर्थन करने के लिए, और राजनाथ सिंह को नज़दीक का नेता माने जाने की वजह से और उनको पंचायती नेता माने जाने की वजह से उनको जो हाई प्रोफाइल वाली बात चलती थी वो नहीं जाती थी। अब चुनाव चल रहा है 2024 का। 2024 का चुनाव अब चल रहा है। दोनों जो प्रमुख कैंडिडेट हैं करण सिंह दलाल और गौरव गौतम, दोनों नामांकन कर चुके हैं। गौरव गौतम के लिए पलवल में पहली बार अनुराग ठाकुर की एंट्री होगी। अनुराग ठाकुर जो भाजपा के बड़े दिग्गज नेता हैं, कई बार के सांसद हैं, पहले तो केंद्र सरकार के वजीर थे, आजकल उनको भारतीय जनता पार्टी अगला ओहदा क्या देने जा रही है अभी सब समय के गर्भ में है, लेकिन अनुराग ठाकुर भाजपा का बड़ा नाम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं। नरेंद्र मोदी की पलवल के नाम से, हालांकि वो जो उनकी चुनावी सभा तय हो रही है वो तो पृथला विधानसभा क्षेत्र का पार्ट बन जाती है, लेकिन वो रैली जो डेप्यूट की गई है वो पलवल विधानसभा क्षेत्र के लिए की गई है। चर्चा थी बीच में योगी आदित्यनाथ के आने की, अभी वो प्रोग्राम फाइनल हुआ नहीं, हो सकता आने वाले दिनों में बने। चर्चा ये है कि अमित शाह का भी एक दौरा हो सकता है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अनुराग ठाकुर का दौरा फिक्स है। यानी कि इस चुनाव के अंदर ढाई दशक बाद पलवल के चुनाव के अंदर बड़े दिग्गज नेताओं की एंट्री है। कितना प्रभावित करेंगे चुनाव को ये ये सवाल आप पर हम छोड़ रहे हैं। यानी कि जो बड़े दिग्गज नेता, प्रधानमंत्री, अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आ रहे हैं योगी आदित्यनाथ, तो योगी आदित्यनाथ बड़ा नाम है। भजन गायक कन्हैया मित्तल की एंट्री हुई चुनाव के दौरान में, हालांकि वो धार्मिक कार्यक्रम था, लेकिन उस चुनाव उस मंच पर गौरव गौतम मौजूद थे, भाजपा के कैंडिडेट। तो ये तमाम जो सब कुछ चल रहा है ये पलवल के चुनाव को कितना प्रभावित करेगा? बड़े राजनेताओं की, दिग्गज नेताओं की एंट्री चुनाव में किसी के पक्ष में माहौल बना पाएगी या नहीं, कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें deshrojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें deshrojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।